आप नींद में बहुत सारी नकारात्मक या सकारात्मक चीजें पोषित कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान होता जा रहा है। सोते हुए साधना, तो अलार्म की आवाज से अचानक जागना जिंदगी जीने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है। आप में से कितनों के साथ ये हुआ है कि एक दिन सुबह जब आप उठते हैं तो बिना किसी वजह के आप बुरा महसूस कर रहे होते हैं, बिना किसी वजह के। अगर ऐसा साल में कम से कम 2-3 बार भी हो रहा है, अगर ऐसा है तो आपको सोने से पहले कुछ चीजें करनी चाहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको यह समझना होगा कि अचेतन रूप से सोते समय आप बहुत सारी नकारात्मक या सकारात्मक चीजें पोषित कर सकते हैं, चाहे वो सुख हो या दुख। आप नींद में बहुत प्रभावी ढंग से बिना किसी रुकावट के इन्हें पोषित कर सकते हैं। आप इसे दिन में भी पोषित कर सकते हैं, लेकिन दिन में बहुत सारी रुकावटें होती हैं, ये बहुत प्रभावी ढंग से नहीं होता। लेकिन अगर आपकी आदत है कि आप एक खास तरीके से सोने जाते हैं और सुबह उठते ही बहुत बुरा महसूस करते हैं, वो भी बिना किसी कारण के, इसका मतलब है आप रात में बहुत अच्छे से पोषित कर रहे हैं खराब चीजों को। बात यहां सिर्फ मानसिक परेशानी की नहीं है, ये समय के साथ कुछ बड़ी शारीरिक समस्याएं पैदा कर सकता है। ये महत्वपूर्ण है कि आप इन चीजों को अपने जीवन से निकाल दें। तो रात को सोने से पहले कुछ चीजें हैं जिनका आपको ख्याल रखना चाहिए। अगर आप मांस और अन्य प्रकार का भोजन खा रहे हैं तो सबसे अच्छा होगा कि आप इसे सोने से कम से कम 3 से 4 घंटे पहले खाएं, ताकि पाचन पूरा हो जाए। सोने से पहले थोड़ा पानी पिएं और फिर सोने जाएं। आप देखेंगे कि ये बड़े आराम से सुलझ जाएगा। एक आसान सा काम ये होगा कि आप नहा लें। सोने से पहले आप हमेशा नहाएं, इससे काफी फर्क पड़ेगा। इस मौसम में शायद ठंडे पानी से नहाना मुश्किल हो तो आप गुनगुने पानी से नहा सकते हैं। रात में गर्म पानी से ना नहाएं, गुनगुने पानी से नहाएं। इससे आप अलर्ट महसूस करेंगे। तो आप सोचेंगे, ओह मैं सो नहीं सकता। कोई बात नहीं, आप 15-20 मिनट या आधे घंटे बाद सोएंगे, लेकिन आप बेहतर सोएंगे।
क्योंकि इससे कुछ चीजें दूर हो जाएंगी। जब आप नहाते हैं तो आप सिर्फ त्वचा पर जमी गंदगी नहीं हटा रहे। आपने कभी गौर किया है, अगर आप बहुत तनावग्रस्त और चिंतित हैं तो सिर्फ नहाकर निकलने पर ऐसा लगता है जैसे कोई बोझ आपसे हटा लिया गया हो। आपने ऐसा महसूस नहीं किया? तो बात सिर्फ त्वचा साफ करने की नहीं है। बहुत सारी चीजें धुल जाती हैं जब पानी आपके शरीर पर बहता है। नहाना एक बहुत ही प्राथमिक भूत शुद्धि है, क्योंकि आपके शरीर का 70% से अधिक भाग असल में पानी है। अगर आप इस पर पानी डालते हैं तो एक विशेष प्रकार की शुद्धि होती है जो सिर्फ त्वचा को साफ करने से कहीं ज्यादा है। एक और चीज अगर आप करना चाहें तो आप बस एक जैविक तेल का दीपक जला लें, एक कपास की बत्ती, थोड़ा सा तेल, किसी का भी। आप यहां क्या इस्तेमाल करते हैं? साधारण खाना पकाने का तेल, अलसी का, चावल की भूसी का या तिल का तेल। आपके पास क्या है? जैतून का तेल, ठीक है। किसी भी जैविक तेल के साथ कपास की बत्ती लगाकर कमरे में कहीं भी एक छोटा सा दीपक जलाएं जहां आप सोते हैं। आप देखेंगे कि ये चीजें पूरी तरह से गायब हो जाएंगी। अगर आप कोई मंत्र जाप कर सकते हैं या रात के कुछ योग अभ्यास हैं तो सोने से पहले अपने बिस्तर पर बैठ जाएं और इस अभ्यास को करें। आपको पता है, अगर आप लगभग 60 साल तक जीते हैं तो औसतन ज्यादातर लोग लगभग 1100 से 1400 टन भोजन खाते हैं। तो इसका मतलब है जिसे आप सोचते हैं कि ये मेरा शरीर है, वो वही नहीं है। ये हर दिन बदल रहा है। नई चीजें आ रही हैं और पुरानी चीजें जा रही हैं। तो 1400 टन, आप अभी इतना वजन तो नहीं उठा रहे हैं, तो जाहिर है कि आपके पास जो शरीर अभी है वो बस अस्थायी मात्रा में भोजन और मिट्टी है, है ना?
हेलो?
तो जिसे आप सोचते हैं कि ये मेरा है वो भी आपका नहीं है। ये समय के साथ लगातार बदल रहा है। आज रात सोने से पहले कम से कम 12-15 मिनट बिताएं और खुद को ये याद दिलाएं कि आप न तो ये शरीर हैं और न ही ये मन। बस लेट जाएं और खुद को याद दिलाएं कि वास्तव में आप ये शरीर नहीं हैं, ये अभी मेरे उपयोग के लिए है, लेकिन वास्तव में ये मैं नहीं हूं। बस अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो इसे अपनी सांस के साथ छोड़ें। सांस लेते हुए मैं शरीर नहीं हूं, सांस छोड़ते हुए मैं मन भी नहीं हूं। बस 12-15 मिनट के लिए लेट जाएं और इसे करें बिल्कुल आखिरी पल तक, जब तक आप सो न जाएं। इस पर आपको जरूर ध्यान देना चाहिए।